हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस video में आज हम लेके आए हैं mock test number 14 Haryana police, Delhi police और DSSSB के लिए। ठीक है, तीनों के लिए इम्पोर्टेंट है और वही क्वेश्चन हम करेंगे जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं, प्रीवियस जो ऑनलाइन एग्जाम होते हैं उनमें जो है पूछे गए हैं। ओके, इसके अलावा अगर आप Delhi police constable और Haryana police constable के लिए कंप्लीट मॉक टेस्ट चाहते हैं, जिस भी पैटर्न पे जो पेपर होगा उसी पैटर्न पर अगर आप कंप्लीट मॉक टेस्ट चाहते हैं तो आप जो है परीक्षा ऐप से खरीद सकते हैं। ओके, उन मॉक टेस्ट को खरीदने के लिए आप हमारा TOPPERS40 कोड यूज़ कर सकते हैं, जिस पे आपको जो है 40% का ऑफ मिलेगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं मॉक टेस्ट को। फर्स्ट क्वेश्चन है, A monkey sitting on a branch of a tree suddenly falling down towards the ground is an example of। एक पेड़ की शाखा पर बैठे एक बंदर का अचानक जमीन की ओर नीचे गिरना किसका जो है एक उदाहरण है। ऑप्शंस दिए हैं law of conservation of mass, law of conservation of energy, Kepler law या Newton third law of motion. तो इसमें कौन सा नियम लगा है कि पेड़ की शाखा पे कोई बंदर बैठा और वो अचानक जमीन की ओर नीचे गिरने लगता है? तो ये किस तरीके का एग्जाम्पल है? ये है law of conservation of energy, यानी कि ऊर्जा संरक्षण का नियम। अब law of conservation of energy क्या कहता है कि एनर्जी जो है उसको ना तो क्रिएट किया जा सकता है और ना ही उसको डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, लेकिन हम उसको क्या कर सकते हैं, ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं from one form to another. ठीक है, एनर्जी को ना क्रिएट कर सकते ना डिस्ट्रॉय कर सकते, लेकिन एक फॉर्म से उसे दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। इसके अगर हम और भी एग्जाम्पल देखें तो कई बार आपसे पूछ सकते हैं कि आ, अगर हम पोटेंशियल एनर्जी को कन्वर्ट कर रहे हैं काइनेटिक एनर्जी में तो वो किस लॉ के कारण होता है? तो वो भी क्या है, law of conservation of energy है। Waterfall from the sky, sky से जो वाटर गिरता है वो भी किस पर बेस्ड है, law of conservation of energy पर। ठीक है, इसके अलावा वाटर कैन प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी, ये भी किस पर बेस्ड है, law of conservation of energy पर। तो राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे वो हो जाएगा ऊर्जा संरक्षण का नियम। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। If absent equal to this then school will be coded as. Absent का कोड दिया है तो हमें स्कूल को बताना है कि स्कूल का जो है कोड क्या हो जाएगा इसमें से। तो देखते हैं कि एब्सेंट के लिए इन्होंने क्या यूज़ किया। यहाँ पे लिखा हमने एब्सेंट और इसका कोड दे दिया B D V I S और जेड।
ठीक है, तो देखिए ए के बाद जो है क्या आ गया, तुरंत बाद बी आ गया। उसके बाद बी और डी के बीच में कितने का गैप है, एक का गैप है। पहले जीरो का गैप था, फिर वन का गैप है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एस टी यू दो का गैप है, देन वी है। ठीक है, इसमें देखिए ई एफ जी एच तीन का गैप है, देन आई है। इसमें फोर का गैप है और इसमें फाइव का गैप है। तो इसमें यही जो है चलेगा। स्कूल में अगर हम देखें, अब हमें स्कूल का कोड लिखना है, स्कूल का कोड लिखना है तो तुरंत बाद क्या आएगा, इसके बाद टी आएगा। फिर वन वर्ड को स्किप करना है और नेक्स्ट वाला लेना है, तो सी के बाद डी को हम छोड़ देंगे और क्या आ जाएगा, ई आ जाएगा, टी ई। उसके बाद देखिए एच, यहाँ पे हमें आ, दो वर्ड को स्किप करना है, एच आई जे को स्किप करेंगे तो के हो जाएगा यहाँ पे, तो टी ई के। अगले में देखते हैं थ्री वर्ड्स को स्किप करना है, पी क्यू आर को स्किप किया तो एस आ गया है। इसमें फोर वर्ड्स को स्किप करेंगे तो टी आ जाएगा, ठीक है, एंड देन फाइव वर्ड्स को स्किप करेंगे तो आर आ जाएगा। तो आंसर हो जाएगा T E K S T R. ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सीरीज का क्वेश्चन है 0.1, 0.9, 0.001, then 0.009, question mark 0.009। तो अब हमें बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा। ओके, तो देखिए सीरीज किस तरीके से चल रही है। एक वन वाली सीरीज है तो सेकंड नाइन वाली है, नाइन वाली सॉरी। 0.1 से क्या बन गया 0.01। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 0.9, फिर 0.09, फिर 0.009, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 0.001 हो जाएगा। ठीक है, तो राइट आंसर 0.001। ठीक, चलिए अगला देखिए। If P means subtraction, Q means division, R means addition and S mean multiplication, then आ, हमें बताना है कि इसका आंसर क्या आएगा अगर हम इस तरीके से इन्हें रखेंगे तो। देखिए सबसे पहले 15, Q का जो अर्थ है, Q का जो मतलब है वो क्या है, भाग है, तो ये डिवाइड हो जाएगा। देन 3, R का अर्थ है जोड़, तो प्लस आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। देन 24, P का अगर हम देखेंगे तो P का मीनिंग जो है वो है माइनस, देन 12 हो गया। S का जो मीनिंग है वो है मल्टीप्लिकेशन, देन 2। अब इसको सॉल्व करना है तो हम इसमें क्या लगाएंगे, बोर्ड मास लगाएंगे। तो सबसे पहले डिवीजन को सॉल्व करेंगे, डिवीजन को सॉल्व किया तो यहाँ पे आ गया 5। उसके बाद मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 24, ठीक है। यहाँ पे प्लस ट्वेंटी फोर, ये माइनस ट्वेंटी फोर, एक प्लस का एक माइनस का, तो दोनों कट हो गए। राइट आंसर क्या हो जाएगा, 5 जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर निकल जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Rhinoscope is an instrument for examining the. Rhinoscope जो है किसकी जांच करने का एक उपकरण है, नोज, आईज, ब्रेन या फिर ईयर्स। तो राइनोस्कोप से आ, किसकी जांच की जाती है, नाक की, नोज की जांच करने का एक इंस्ट्रूमेंट है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो यहाँ पे सही हो जाएगा नोज, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, सिंप्लीफाई करना है, x x minus two plus three x x minus three, कुछ इस तरीके से दिया गया है। तो सिंपल है, सॉल्व कर लेंगे। एक्स को पहले इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे और थ्री एक्स को इसके साथ, तो ये हो जाएगा x square minus two x plus nine x, sorry three x square, three x square होगा और माइनस नाइन। तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा। जो एक्स स्क्वायर की टर्म है उन्हें जो है हम ऐड कर देंगे, तो ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर और minus nine, sorry nine x आएगा, ये nine x minus two x, मतलब दोनों ही माइनस के हैं तो प्लस हो जाएंगे, लेकिन साइन माइनस का रहेगा तो इलेवन एक्स जो है सही हो जाएगा यहाँ पे। तो four x square minus eleven x इसका सही आंसर हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, what is not true regarding the voting rights, rights under the democratic system in India. Bharat की जो लोकतांत्रिक प्रणाली है उसके तहत जो मतदान के अधिकार के संबंध में बताना कि कौन सा कथन सत्य नहीं है, जो गलत है वो बताना है। सबसे पहला है कि those who are deemed unsound of mind can also vote, मतलब जो मानसिक रूप से अस्वस्थ लोग हैं वो भी मतदान कर सकते हैं। Only people with their names on the electoral roll are allowed to vote, जिनका नाम मतदाता सूची में है वो मतदान कर सकते हैं। Any citizen over the age of 18 can vote और there is no no gender discrimination. तो कौन सा जो है इसमें से गलत है जो कि मतदान के बारे में सही नहीं है? तो देखिए, वोट डालने के लिए कितनी एज चाहिए? 18 चाहिए, तो बिल्कुल सही है ये। कोई लैंगिक भेदभाव नहीं होता, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता कि, अ, औरत डाल सकती है, अ, मतलब जेंट्स डाल सकते हैं लेकिन, अ, जो फीमेल होती है वो नहीं डाल सकती है, तो ऐसा भी कुछ नहीं होता, तो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता, कोई लैंगिक भेदभाव नहीं होता, तो ये भी बिल्कुल सही है। ओके, केवल उन लोगों को मतदाता, मतदान की अनुमति जिनके नाम मतदाता सूची में हो, तो ये भी बिल्कुल सही है। जिनके नाम मतदाता सूची में होते हैं वही जो है वोट डाल सकते हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे जो गलत है वो है मानसिक रूप से जो अस्वस्थ लोग हैं वो भी मतदान कर सकते हैं, तो ये जो है क्या है, गलत है। ठीक है, तो राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। चलिए अगला देखिए, 18 man built a tanker in 25 days, how many days would it take for 10 man. 18 आदमी हैं जो एक टैंकर को 25 दिन में बनाते हैं, तो हमें बताना है कि 10 आदमी सेम इसी टैंकर को कितने दिनों में बना सकते हैं। तो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लग रहा है, M one D one H one upon work, ठीक है, equal to M two D two H two work two. तो वर्क हमेशा नीचे आएगा, बाकी जो सारी चीज़ें दी होंगी वो सारी ऊपर होंगी। ओके, अब देखिए मैन कितने हैं, 18 मैन हैं और कितने दिन लग रहे हैं, 25 डेज लग रहे हैं। कितने टैंकर बनाने में, एक टैंकर बनाने में, ए टैंकर लिखा है, ठीक है।
यहाँ पे देखिए, अब इसने क्या कहा, how many days, कि कितने दिन लगेंगे कि दस आदमी इसी टैंकर को बना सकें। तो टेन मैन है, हमें निकालने कितने हैं, दिन निकालने हैं, और काम कितना है, वही एक टैंकर को बनाना है, ठीक है। तो डेज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इस टेन को इस साइड लेके आएंगे, तो ये आ जाएगा टेन इधर, ठीक। पाँच पंजे पच्चीस, पाँच दूनी दस, दो नीम अट्ठारह। तो डेज कितने लगेंगे उसे, फोर्टी फाइव डेज लगेंगे दस आदमी को उस टैंकर को बनाने में। तो राइट आंसर फोर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, okay sorry, which of the following is not a modifier key in an IBM compatible computer. निम्न में से कौन सी कुंजी आईबीएम संगत कंप्यूटर की मॉडिफायर कुंजी नहीं है, जो मॉडिफायर की नहीं है? कंट्रोल, विंडोज की, टैब या शिफ्ट। तो इनमें से जो मॉडिफायर की नहीं है वो बतानी है। कंट्रोल भी है, शिफ्ट भी है, विंडोज की भी है। जो नहीं है वो कौन सी है, टैब। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे टैब, ठीक है। ओके नेक्स्ट देखिए, which one does not belong to the category of metallic minerals. इनमें से कौन सा है जो धात्विक खनिजों की श्रेणी से संबंधित नहीं है? कोयल, निकल, बॉक्साइट या टिन। देखिए मेटालिक मिनरल्स कौन से होते हैं, वो मिनरल्स जो कि कोई ना कोई मेटालिक एलिमेंट कंटेन करते हैं, ठीक है। जो मेटालिक एक या एक से ज़्यादा, एक या एक से ज़्यादा जो मेटालिक एलिमेंट कंटेन करते हैं वो क्या कहलाते हैं, मेटालिक मिनरल कहलाते हैं। और जो नहीं करते हैं वो नॉन मेटालिक मिनरल्स होते हैं। ओके, तो मेटालिक मिनरल्स में अगर हम देखें तो कौन कौन से आते हैं, आयरन आता है, कॉपर हो गया, ठीक है, सिल्वर है, बॉक्साइट है, मैग्नीज है, टिन है, निकल है, ये सारे क्या हैं, मेटालिक मिनरल्स हैं। और नॉन मेटालिक में कौन से आते हैं, कोयल आता है, कोयला, ऑयल हो गया, ये ये क्या है, नॉन मेटालिक है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोयला, ठीक है। चलिए अगला देखिए, the engine of the dash is the oldest working steam locomotive in the world. Dash का इंजन विश्व का सबसे पुराना कार्यशील भाप इंजन है। Palace on wheels, Maharaja express, Fairy Queen या गोल्डन चेरियट। तो कौन सा इंजन है जो सबसे पुराना कार्यशील भाप इंजन है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा Fairy Queen. The engine of the Fairy Queen is the oldest working steam locomotive in the world, ठीक है। नेक्स्ट चलिए देखिए, an ordinary magnet does not attract. एक साधारण जो चुंबक होता है वो किसको आकर्षित नहीं करता है? ब्रॉन्ज को, स्टील को, आयरन को या निकल को? तो यहाँ पे एक साधारण चुंबक की बात हो रही है, तो वो किसको नहीं आकर्षित करता है? कांसे को आकर्षित नहीं करता है, यानी कि ब्रॉन्ज को वो आकर्षित नहीं करता है। बाकी स्टील, आयरन और निकल तीनों को ही क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। तो राइट आंसर यहाँ पे ब्रॉन्ज हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, the main mountain ranges of India do not include. Bharat की मुख्य पर्वत श्रृंखलाओं में यह शामिल नहीं है। मतलब इनमें से कौन सी पर्वत श्रृंखला है जो भारत में नहीं है? विंध्य, हिंदुकुश, अरावली, सतपुड़ा। तो कौन सी पर्वत श्रृंखला है जो भारत में नहीं है? देखिए विंध्य पर्वत श्रृंखला भी भारत में है, अरावली भी भारत में और सतपुड़ा भी भारत में है। कौन सी नहीं है? वो है हिंदुकुश। हिंदुकुश कहाँ पर है? ये है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में, ठीक है। हिंदुकुश जो पर्वत श्रृंखला है ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में है, भारत में नहीं है। तो राइट आंसर हिंदुकुश हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। Linux is an example of operating system, assembly language, application software या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। लाइनक्स के बारे में बताना है कि लाइनक्स क्या है। यूनिक्स हो, लाइनक्स हो, ये दोनों ही क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, 1940 के दशक में कुछ महानतम वैज्ञानिक यूरेनियम को परिष्कृत करने और परमाणु बम के निर्माण के लिए एकत्रित हुए, उनके काम को क्या कहा गया? मतलब कुछ ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट जो थे 1940 में गैदर हुए कुछ यूरेनियम से जो है बम बम बनाने के लिए, तो उनके जो काम था, जो, जो भी प्रोजेक्ट था उसको क्या नाम दिया गया? Pearl Harbor project, atomic heritage, Los Alamos project या मैनहट्टन प्रोजेक्ट। तो उस प्रोजेक्ट को क्या नाम दिया गया था ये पूछा गया है। तो देखिए पर्ल हार्बर प्रोजेक्ट किससे रिलेटेड था मैं आपको बता देती हूँ कि पर्ल हार्बर जो है ये कहाँ पर आ, फेमस हुआ, मतलब हिस्ट्री में अगर हम देखें तो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ था, सेकंड वर्ल्ड वॉर, ठीक है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब हुआ तो उसमें यूएसए जो था पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता था, मतलब यूएसए उसमें भाग नहीं लेना चाहता था, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब हुआ था तो उसे बहुत ज़्यादा लॉस हुआ था, तो इस कारण सेकेंड वर्ल्ड वॉर में यूएसए भाग नहीं लेना चाहता था। लेकिन जापान ने जो है पर्ल हार्बर पर जो था हमला किया था, जिसके कारण जो था यूएस को उसमें भाग लेना पड़ा। और उसके बाद जो था यूएस ने क्या किया था, जापान के जो हिरोशिमा और नागासाकी है उन पर हमला किया था, क्योंकि पहले जापान ने पर्ल हार्बर पर अटैक किया था। ओके, तो पर्ल हार्बर उससे रिलेटेड है, ठीक। तो यहाँ पे जो ये 1940 के दशक में जो यूरेनियम को परिष्कृत करने और परमाणु बम के लिए एकत्रित हुए थे, उस प्रोजेक्ट को नाम दिया गया था मैनहट्टन प्रोजेक्ट, ठीक है। तो मैनहट्टन प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक। अगला देखिए, which one of the following is a navigation satellite. इनमें से कौन सा है जो एक नेविगेशन सैटेलाइट है या नेविगेशन उपग्रह है वो बताना है। I R N S S, S L V three, G S L V या पी एस एल वी। यहाँ पे बताना नेविगेशन सैटेलाइट कौन सा है।
तो देखिए जीएसएलवी क्या होता है? Geo geosynchronous satellite launch vehicle, ये होता है geosynchronous satellite launch vehicle. PSLV होता है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है। आईआरएनएसएस होता है Indian regional, Indian regional navigation satellite system. तो यहाँ पे नेविगेशन सैटेलाइट ही पूछा है तो वो कौन सा है? वो है आईआरएनएसएस, ठीक है। फुल फॉर्म याद रखिए, Indian regional navigation satellite system, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला देखिए, George Lemaitre is related with the, George Lemaitre बताने की किस थ्योरी से रिलेटेड थे ये? Big bang theory, electric current, solar system या डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। तो जॉर्ज लेमेत्रे किससे रिलेटेड है? बिग बैंग थ्योरी से, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा बिग बैंग थ्योरी, ठीक। नेक्स्ट चलिए, टेलेक्स स्टैंड्स फॉर, टेलेक्स का जो है फुल फॉर्म बतानी क्या होती है? Telegram express, telecommunication exchange, teleprinter exchange या फिर टेलीफोन एक्सचेंज। टेलेक्स की फुल फॉर्म बतानी है कि क्या होती है टेलेक्स। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? टेलेक्स होता है टेलीप्रिंटर एक्सचेंज। तो राइट आंसर टेलीप्रिंटर एक्सचेंज जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ओके, अगला है which of the following contain the world largest area of mangrove forest. विश्व में मैंग्रोव वनों का सबसे बड़ा क्षेत्र निम्न में से कौन सा है? Namdapha national park, Rann of Kutch, Balphakram national park या सुंदरवन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंग्रोव वन कहाँ पर पाए जाते हैं? सबसे बड़ा जो क्षेत्र है विश्व का वो कहाँ पर पाया जाता है? सुंदरवन में, ठीक है, मैंग्रोव वनों का। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, international tourist bureau facility of Indian railway is not available at. भारतीय रेलवे की जो अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक ब्यूरो सुविधा है वो कहाँ पर उपलब्ध नहीं है? चेन्नई में, तिरुवनंतपुरम में, सिकंदराबाद में या बेंगलुरु में? अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक ब्यूरो जो सुविधा है सुविधा है भारतीय रेलवे की वो कहाँ पर उपलब्ध नहीं है? तिरुवनंतपुरम में उपलब्ध नहीं है, बाकी तीनों जगह उपलब्ध है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, dash is the name of Indian light combat aircraft. Dash एक भारतीय हल्के लड़ाकू विमान का नाम है। चेतक, तेजस, रुद्र या ध्रुव। लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट कौन सा है इनमें से? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे Tejas. Tejas is the name of an Indian light combat aircraft, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, In the context of information technology, the process of examining large pre-existing database in order to generate new useful information is referred to. मतलब, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अगर संदर्भ में देखें तो नई उपयोगी जानकारी प्राप्त करने के लिए जो पहले से मौजूद जो बड़े डाटाबेस होते हैं उनके वो जांच करने की जो प्रक्रिया होती है वो क्या कहलाती है? सिमुलेटिंग, माइनिंग, रिसोर्सिंग या हैविंग, क्या कहलाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा, इसे क्या कहते हैं? इसे कहा, कहा जाता है माइनिंग। ठीक है, डाटा माइनिंग आप कह सकते हो, तो इसे कहेंगे माइनिंग। अगला देखिए, Tyndall effect is related to the dash of light, reflection, scattering, dispersion या रिफ्रैक्शन। जो टिंडल प्रभाव है ये प्रकाश के किससे संबंधित है? प्रकाश के परावर्तन से, प्रकीर्णन से, प्रक्षेपण से या अपवर्तन से। तो टिंडल इफेक्ट जो है रिलेटेड है स्कैटरिंग ऑफ लाइट से। ठीक है, किससे रिलेटेड है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट से रिलेटेड है, तो प्रकीर्णन जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ पब्लिक और private sector is based on the, सार्वजनिक या निजी क्षेत्र का जो वर्गीकरण है किस आधार पर किया जाता है? Service condition of employees, number of persons employees, nature of activity या ऑनरशिप। तो ये क्वेश्चन जो है हम पहले भी कर चुके हैं और अलग-अलग एग्जामों में बार-बार आता ही है क्वेश्चन। ठीक है, तो देखिए सार्वजनिक और निजी क्षेत्र का जो वर्गीकरण होता है वो किस बेस पर होता है? ओनरशिप के बेस पर होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा स्वामित्व। ठीक, अगला देखिए, Prasar Bharati is an autonomous body that comprise. Prasar Bharati क्या एक स्वायत्त निकाय है जो किसके अंतर्गत आता है? एयर, दूरदर्शन और and BSNL, both AIR and Doordarshan, AIR या दूरदर्शन ओनली। प्रसार भारती किसके अंडर आता है? एयर एंड दूरदर्शन, यानी कि ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन दोनों के ही अंडर आता है। तो राइट आंसर हो जाएगा B option, both AIR and Doordarshan. ठीक है, youth set refers to a, youth set बताना है क्या है? एक यूथ वेबसाइट है, सैटेलाइट है, वीकेंड पार्टी या मोशन पिक्चर है। यूथ सेट क्या है? तो यूथ सेट क्या है? एक सैटेलाइट है, उपग्रह है। ठीक है, नेक्स्ट चलिए, B and C are husband and wife respectively. M is the father of K and C. How is B related to M? तो क्या कह रहा है कि B और C क्या है? पति पत्नी है। ठीक है, M जो है वो K और C का पिता है। M जो है वो K और C का पिता है। ठीक है, M। B जो है वो M का क्या लगेगा? चाचा, बेटा, सन इन लो या फिर ब्रदर। देखिए B और C क्या है? हस्बैंड वाइफ है। ठीक है, और, एम और के, सॉरी सी, ओके, एम जो है वो के और सी का पिता है, तो बी और एम का रिश्ता बताना है। बी सी हस्बैंड वाइफ है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी इसका क्या लगेगा, यहाँ पे जो ऑप्शन सही आ रहा है वो आ रहा है सन इन लॉ, यानी कि दामाद लगेगा। ठीक है, चलिए अगला देखिए, dash is the work done in moving in a unit charge between two points in an electric circuit. किसी विद्युत सर्किट के दो बिंदुओं के मध्य एक इकाई आवेश के स्थानांतरण में हुआ कार्य क्या कहलाता है? पोटेंशियल डिफरेंस कहलाता है, करंट कहलाता है, पावर कहलाता है, रेजिस्टेंस कहलाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस कहलाता है। Potential difference is the work done in moving a unit charge between two points in an electric circuit. ठीक है, तो विभवांतर कहा जाता है इसे। अगला है the Rann Utsav is a festival celebrated in. Rann Utsav बताना कहाँ पर मनाया जाता है, गुजरात में, हिमाचल प्रदेश में, राजस्थान में या फिर मध्य प्रदेश में। तो रण उत्सव को कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? इसे सेलिब्रेट किया जाता है गुजरात में। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा गुजरात। ठीक है, नेक्स्ट चलिए, the headquarter of the Indian Council of Agriculture Research यानी कि आईकार इज लोकेटेड एट। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का मुख्यालय कहाँ पर है? नई Delhi, बैंगलोर, देहरादून या फिर Mumbai? Indian Council of Agriculture Research कहाँ पर है इसका हेडक्वार्टर? इसका हेडक्वार्टर है नई Delhi में, तो न्यू Delhi यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, a chemical reaction is called dash reaction when heat is given out. मतलब जो, जो भी हम केमिकल रिएक्शन लेते हैं जिसमें से उष्मा निकले उसे कौन सी अभिक्रिया कहा जाता है? उष्माक्षेपीय अभिक्रिया, संयोजन, उष्माशोषी या अपघटन। तो a chemical reaction is called exothermic reaction when heat is given out. तो उसे उष्माक्षेपीय अभिक्रिया कहते हैं, जिस रासायनिक अभिक्रिया में क्या होती है, उष्मा निकलती है, तो वो कौन सी कहलाती है, उष्माक्षेपी। ठीक है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलेंगे उसे। ओके, नेक्स्ट देखिए, the contraction and expansion of the wall of food pipe is called dash movement. भोजन नली की दीवारों के संकुचन और प्रसरण, यानी कि जो भी कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन होता है जो भोजन नली की दीवार होती है उस गति को क्या कहते हैं? कर्मांकुंचन, जठर संबंधी, दोलनी या अनुस्थिलन यानी कि डायस्टोलिक। तो इस मूवमेंट को क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसे कहते हैं पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट यानी कि कर्मांकुंचन गति कहा जाता है। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन जो है सही हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, the Supreme Court of India came into being on. Bharat का जो उच्चतम न्यायालय है वो कब बना था, इस दिन जो था अस्तित्व में आया था। 26 जनवरी 1950, 28 जनवरी 1950, 15 अगस्त 1949 और 26 नवंबर 1949। तो अब हमें बताना है सुप्रीम कोर्ट जो था ये कब जो था अस्तित्व में आया था। तो सुप्रीम कोर्ट कब बना था? सुप्रीम कोर्ट बना था 28 जनवरी 1950 में। तो राइट आंसर हो जाएगा 28 जनवरी। ठीक है, याद रखिए क्या है, 28 जनवरी 1950। ठीक है, नेक्स्ट चलिए, the process of splitting water molecule by light energy is called. प्रकाश ऊर्जा से पानी के अणु के विखंडन की जो प्रक्रिया होती है उसे क्या कहा जाता है? रेडियोलिसिस, इलेक्ट्रोलिसिस, फोटोलिसिस या thermolysis. The process of splitting water molecule by light energy, इसे क्या कहते हैं? इसे कहा जाता है फोटोलिसिस, यानी कि प्रकाश का अपघटन, प्रकाश अपघटन इसे बोला जाता है। ठीक है, in economics a very deep long and painful recession is called. अर्थशास्त्र में जो बहुत गहरी, लंबी और दर्दनाक मंदी होती है उसको क्या कहा जाता है? डिप्रेशन कहा जाता है, डिफ्लेशन कहा जाता है, इन्फ्लेशन कहा जाता है, डेप्रिसिएशन कहा जाता है। तो बहुत लंबी जो मंदी चलती है उसको पूछा है क्या कहा जाता है, तो उसको कहते हैं डिप्रेशन, यानी कि अवसाद। ठीक है, उस मंदी को क्या कहा जाता है? अवसाद कहा जाता है। नेक्स्ट है silicon is commonly used. Silicon आमतौर पर प्रयुक्त होने वाला क्या है? सेमीकंडक्टर है, कंडक्टर है, एम्पलीफायर है या इंसुलेटर है? सिलिकॉन क्या है? एक सेमीकंडक्टर है, अर्धचालक है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, Sahitya Akademi is mainly dedicated to the promotion of. Sahitya Akademi मुख्य रूप से इसे प्रोत्साहन देने के लिए समर्पित है। ड्रामा, म्यूजिक, लिटरेचर या डांस फॉर्म। किसको जो है प्रोत्साहन देने के लिए साहित्य अकादमी जो पुरस्कार है वो दिए जाते हैं? साहित्य को, लिटरेचर को। ठीक है, तो राइट आंसर लिटरेचर हो जाएगा। ओके, आगे देखिए, the Kud dance is a famous dance form of. बताना है कि जो कुड नृत्य है ये कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है? मध्य प्रदेश का, जम्मू एंड कश्मीर का, ओडिशा का या राजस्थान का? कुड नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है ये? जम्मू और कश्मीर का। जम्मू एंड कश्मीर जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, dash soil are also known as regur. मतलब किस मिट्टी को हम रेगुर मिट्टी भी कहते हैं? ओलिवियल को, ब्लैक ब्लैक सोइल को, डेजर्ट को या माउंटेन को? तो कौन सी मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है, यानी कि ब्लैक सोइल जो है सही हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, the Buddhist shrine temple of tooth is located in. जो बौद्ध तीर्थ स्थान है दांत का मंदिर, ये कहाँ पर स्थित है? मलेशिया में, श्रीलंका में, नेपाल में या फिर चाइना में? दांत का मंदिर बौद्ध तीर्थ स्थल है, ये कहाँ पर है? श्रीलंका में है। तो सेकंड ऑप्शन श्रीलंका यहाँ पे सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या भारत के अंतर्गृह मिशन से संबंधित है? Which one of the following belongs to India's interplanetary mission? Saral, Jugnu, Mangalyaan या अनुसेट। जो इंटरप्लेनेटरी मिशन से रिलेटेड है वो बताना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? मंगलयान। ठीक है, अगला देखिए, Workbook in a computer application is basically related to. जो कंप्यूटर में वर्कबुक होती है वो आमतौर पर किससे संबंधित होती है? एम एस एक्सेल से, एडोब रीडर से, एम एस पावर पॉइंट या एम एस वर्ड। वर्कबुक जो होती है किससे रिलेटेड होती है? एम एस एक्सेल से रिलेटेड होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा एम एस एक्सेल। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, a person is called computer literate if he she is just able to. कोई व्यक्ति कंप्यूटर साक्षर कब कहलाता है? यदि वह सक्षम हो केवल आवश्यक एप्लीकेशनों को चलाने में, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर बनाने में, प्रोग्राम लिखने में या दूसरे कंप्यूटर को हैक करने में। तो मतलब कोई किसी बंदे को ऐसा क्यों माना जाता है कि इसे कंप्यूटर आता है? सिर्फ क्या आना चाहिए उसे, जो भी आवश्यक एप्लीकेशन है वो चलानी आनी चाहिए, तो उसको कंप्यूटर साक्षर, साक्षर यानी कि ये समझा जाता है कि हाँ उसे कंप्यूटर आता है। तो रन नीड बेस्ड एप्लीकेशन। ठीक है, in the famous book Hind Swaraj, Mahatma Gandhi declared that the British rule in India was established. जो प्रसिद्ध पुस्तक आई हिंद स्वराज 1909 में, उसमें महात्मा गांधी ने स्पष्ट किया कि भारत में जो ब्रिटिश शासन था वो स्थापित किया गया था। With the cooperation of Indians, by using force, with the, without the cooperation of Indians या बाय अदर फॉरेन पावर्स। तो भारत में जो ब्रिटिश शासन था वो स्थापित किया गया था। महात्मा गांधी ने uh, क्या माना था कि जो ब्रिटिश शासन जो स्थापित किया गया था वो with the cooperation of Indian, भारतीयों के सहयोग से जो था स्थापित किया गया था। ठीक है, dash is the highest legislative body of India. Bharat का जो सर्वोच्च विधायी निकाय है वो कौन सा है? Cabinet of minister, the supreme court, parliament या फिर इलेक्शन कमीशन। तो कौन सा है legislative body of India, highest legislative, सर्वोच्च विधायी निकाय कौन सा है? पार्लियामेंट यानी कि संसद। तो राइट आंसर द पार्लियामेंट हो जाएगा। ठीक है, ओके, नेक्स्ट देखिए, while editing a text document in M S Word the combination keys used for copying and pasting text are respectively. M S Word के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को संपादित यानी कि कोई भी फाइल जब हम एडिट कर रहे हैं उसको एक कॉपी और पेस्ट करने के लिए हम कौन सी कीज़ का यूज़ करते हैं। सबसे पहले हमें कॉपी के बारे में बताना है, देन पेस्ट के बारे में। ठीक है, तो देखिए कॉपी के लिए हम कौन सी यूज़ करते हैं, कंट्रोल प्लस सी यूज़ किया जाता है, और पेस्ट के लिए कौन सी यूज़ करते हैं? कंट्रोल प्लस वी यूज़ करते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस सी और कंट्रोल प्लस वी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, a worker salary was increased by thirty percent, मतलब किसी कर्मचारी के वेतन में तीस प्रतिशत की वृद्धि की गई, जिससे मतलब तीस प्रतिशत की वृद्धि करने के बाद जो उसकी सैलरी थी वो नौ सौ दस रुपये हो गई है। तो बढ़ोतरी होने से पहले यानी कि जो इंक्रीज हुई है उससे पहले उसका वेतन क्या था ये बताना है। तो हम मान लेते हैं उसका पहला वेतन जो था वो हंड्रेड परसेंट था। ठीक है, कितना था? हंड्रेड परसेंट। उसमें कितना इंक्रीज हो गया? थर्टी, यानी कि वन थर्टी परसेंट हो गया अब। और वन थर्टी परसेंट की वैल्यू कितनी दे रहा है? नाइन हंड्रेड टेन दे रहा है। यहाँ से हम वन, वन परसेंट की वैल्यू निकाल सकते हैं, nine hundred ten upon one thirty. ठीक है, अब मुझे किसकी चाहिए? बढ़ोतरी होने से पहले यानी कि उसका वेतन कितना था? हंड्रेड परसेंट, तो मुझे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू चाहिए, तो ये हो जाएगा nine hundred ten upon one thirty into hundred. Then इसे कट कर दीजिए, जीरो से जीरो कट हो गया, तेरह सत्ते इक्यानवे, तो ये हो जाएगा सेवन हंड्रेड। तो बढ़ोतरी होने से पहले उसका वेतन कितना था? सेवन हंड्रेड था। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा सेवन हंड्रेड। ठीक है, चलिए अगला देखिए, आईसीआर स्टैंड्स फॉर, आईसीआर का नाम बताना है, intelligent character recognition, information communication reader, integrated computer research या institute for cyber research. ICR की फुल फॉर्म बतानी है। तो आईसीआर का जो पूरा नाम होगा वो क्या होगा? आईसीआर होता है इंटेलिजेंट करेक्टर रिकॉग्निशन। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, the quorum to constituent a sitting of the Lok Sabha is the is dash of the total number of member of the house. Lok Sabha की जो बैठक है उसके गठन के लिए जो आवश्यक कोरम है वो सदन के कुल सदस्यों का कितना भाग होता है? वन हाफ होता है, टू थर्ड होता है, वन सिक्स्थ होता है या वन टेंथ होता है? One half, two third, one six या वन टेंथ। तो कितना ज़रूरी होता है सदन के कुल सदस्यों का लोकसभा की बैठक के गठन के लिए? वन टेंथ, यानी कि वन दसवां हिस्सा, दसवां भाग जो है होता है कुल सदस्यों का। तो वन टेंथ जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है world sparrow day is observed every year on March twenty. विश्व गौरैया दिवस जो है ये प्रतिवर्ष बीस मार्च को मनाया जाता है, लेकिन रीजन क्या है इसको मनाने का? गौरैया की बढ़ती संख्या का उत्सव मनाने हेतु, अन्य पक्षियों की तुलना में गोरैया की श्रेष्ठता दिखाने हेतु मनाते हैं, या गौरैया के संरक्षण हेतु जागरूकता बढ़ाने के लिए, या डॉक्टर सालिम अली के जन्मदिन के उपलक्ष्य में। तो ये जो गौरैया दिवस मनाया जाता है हर साल बीस मार्च को, ये क्यों मनाया जाता है? रीजन क्या है इसका? Increase awareness for conservation of sparrows, गौरैया के संरक्षण हेतु जागरूकता बढ़ाने के लिए सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, अगला देखिए, the fountain of wealth is located in. Fountain of wealth बताना है कहाँ पर है? सिंगापुर में है, थाईलैंड में है, सऊदी अरबिया है या लंदन में है? कहाँ पर है फाउंटेन ऑफ वेल्थ?
क्या हो जाएगा right answer? Fountain of wealth is located in Singapore. ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, सिंगापुर। नेक्स्ट देखिए, the ozone molecule is made up of dash atom of oxygen. Ozone के जो अणु होते हैं वो ऑक्सीजन के कितने परमाणु से बने होते हैं? ओजोन के अणु ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? तीन, चार, पाँच या छः? तो देखिए ओजोन को हम किस तरीके से लिखते हैं? ओ थ्री। तो इसमें ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? तीन होते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा थ्री। ठीक है, अगला देखिए, which of the following is not a threat to the tiger population in India. निम्नलिखित में से क्या भारत में बाघों की आबादी के लिए खतरा नहीं है? रिडक्शन इन अवेलेबल प्री यानी कि उपलब्ध शिकार में कमी, connecting wild life corridor, cattle grazing या हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन। जो आबादी के लिए खतरा नहीं है वो बताना है। तो कौन सा खतरा नहीं है? कनेक्टिंग वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर, वन्य जीव गलियारों का संयोजन जो है ये बाघों की आबादी के लिए खतरा नहीं है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, तो ये था आज का मॉक टेस्ट। इसमें हमने टोटल 53 क्वेश्चन किए हैं। तो आप अपना स्कोर देख सकते हैं कि आप 53 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चन जो है सही कर पाए हैं। ठीक है, आप और क्वेश्चन अगर अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.